आज का जो concept है वो है small body candle जो आज के market के ही उपर है वो बेस्ट है उसे को मैं दिखा रहा हूँ 15 मिनट के time frame पे so start करते हैं simply क्या होता है market पे यह जो small kind of body जब भे identify होता है यह पहली चीज आइदर जो range है सपोच यह एक range है यह range के top पे होगा या bottom पे होगा ओके वह पहली आपको मैं करके दिखा रहा हूँ फिर उसका दूतरा point बता रहा हूं देखें अगर बाकी का support resistance फिर भी छोड़ दें तो आज का market का देखिए यह market का closing opening है और यह इसका low है ओके यह हिसाब देखें तो यह एक difference है फिर भी इसका support आपको मैं दिखा के दिखा रहा हूँ देखें लोड़ टैम टैम पे देखने से थोड़ा सा पता नहीं चलेगा आपको थोड़ा हावली जाना पड़ेगा हावली पे देखें वहीं पे मार्के हाँ वो टोजिस टैम पे और यहां पे देखें यह है गया यह support देखिए हो गया यह बही zone है और यह support है उसका initial previous support ही कहा रहा हूँ ओके यह भी मैंने mark किया था ऐसा नहीं कि यह भी support नहीं होगा लेकिन वो उसको break किया और इसके नीचे support बनाया ओके अब फिर 15 minutes पे आ जाएंगे यह थो था support मार्केट जभी भी इस टैप का small body candle बनाता है यह हमेशा आइदर टॉप पे रहेगा क्यूंकि market का moment नीचे लाने के लिए या नीचे बनेगा मार्केट का moment उपर लेने के लिए इसमें बहुत टैप का candle रहता है shooting star hanging man और भी small body जितना भी रहता है spinning top यह जितना भी रहता है small body रहता है लेकिन इन सब के साथ एक चीज़ जो common है वो without confirmation के साथ कभी भी ट्रेट लेना नहीं चाहिए नहीं होता है आप आज आते हैं confirmation क्या ह यह जो small body है इसके उपर एक green candle opening हुआ जो कि इसके उपर ही closed आया okay हमेशा इसी टैप का ही pattern होता है अगर आप identify कर पाए तो market महीं से शुरू महीं से retest support confirmation then trade आपका return देखें और आपको exit भी करना कैसे है simple पहले तो target ही decide कीजिए यह आपका आएगा पहला target दूसरा target जो हमेशा मैं बताता रहता हूं कभी भी market के जो weak body पे है उसके मत लगाईए पहले जितना हो सकरा है उसका closing पे वो weak पे नहीं closing पे लगाईए market never be exact कभी exact नहीं रहता है वो उपन नीचे होता रहता है तो कल का जो closing है उसके उपर ही यह top पे भी नहीं और यह आपका target है okay so if you like this video do subscribe subscribe कर दीजिए आपके लिए ऐसा नया नया content लाता रहूँगा और साथ में आप लोगों भी comment कीजिए ताकि मैं उसी related में video होना सकूँ thank you